ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आशारी बताते हैं आपके राशियों का हाल नोमी का महा पर्व रहेगा उत्रा फाल्गुनी नामक नक्षत्र होगा तथा सुबह छे बच के 49 मिनिट तक सिंग रासी में चंद्रमा उसके बाद कन्या राशी में चंद्रमा प्रवेश कर जाएंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में होंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा औरम्ब कर सकते ही राहुकाल जो की प्रातह साड़े साथ बजे से शुरू हो करके नो बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मैंगलिक कारिक्रम आपको संपन्य नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरने आप अपने खृत्र के पंचांग अथवा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जोकी व्रशब रासी में वहीं चंद्रमा सुबह चे उन्चालीस तक सिंग राशी में उसके बाद कन्या राशी में, मंगल गरह करक राशी में, बुद गरह मेश राशी में, देव गुरु ब्रहस पती मेश राशी में, शुक्र गरह मिथुन राशी में, शनी डेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मे के द्वारा किया जाएगा उसमें भी इनको अधिक से अधिक फाइदा हो सकता है इसके अलावा घर परिवार में शुब एवं मांगलिक का रिक्रम की योजना बनेगी और जो महनत इन्होंने पिछले दिनों की है उसके भी अपेक्षित परिणाम इनको प्राप्त हो सकते हैं तो कुल मिला करके छे राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेंस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अन्त तक जरू देखिएगा और देखने के बाद अडिक काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतित होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको श सिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारतालाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतरन नरक करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी र इसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करें और अपनी वस्तूओं को समाल कर रखें ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई अर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदट के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अ चीलापन बनाकर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेश योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिकत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके ह काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्तिके विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में चिर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्ता को खराब कर सकता है अपन एक जो है सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विष्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की घर के बड़े भुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलूँ से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशास तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हल्की पुल की परिषानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थित में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़ेवे हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दही का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गतिविजियों से जुड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथ आपकी गतिविधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुचा सकता है बच्चों की गतिविधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्नुजी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डेंट शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक दो होगा भाग्यशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गतिविधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत पूर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वैतित करेंगे इसाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई जिशय में आप कुछ कारिभी संपन्न करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशखबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर मे चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविध अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रवत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थुड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में छट के ऊपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफल्दाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाई तर्थ भाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमिन और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद